मेरे प्यारे परिवार जनों जब हम इतिहास की तर्म नजर करते हैं तो इतिहास में कुछ पल ऐसे आते हैं जो अपनी अमीड छाप छोड़कर जाते हैं और उसका प्रभाव सदियों तक रहता है और कभी कभी शुरुवात में वो बहुत छोटा लगता है छोटी सी घटना लगती है लेकिन वो अनेग समस्याओं की जड़ बन जाती है हमें आधे हजार बारा सो साल पहले इस देश पर आकर्मन हुआ एक छोटे से राज के छोटे से राज राजा का पराजय हुआ लेकिन तब पता तक नहीं था कि एक घटन भारत को हजार सार की गुलामी में फसाद देगी अर हम गुलामी में जगड़ते गए जगड़ते गए जगड़ते गए जगड़ते गए जो आया लूडता गया जो जिसका मन 5000 हम पे आकर सवार हो कैसा विप्रित काल रहा होगा वजार साल का मेरे प्यारे परिवार जनों गट्ला छोटी क्यों नहों लेकिन हजार साल तक प्रभाव छोड़के रही है लेकिन मैं आज इस बात का जिक्र इसलिए करना चाहता हूं कि भारत के वीरों ने इस कालखंड में कोई गुभाग ऐसा नहीं था कोई समय ऐसा नहीं था जब उन्होंने देश की आजाती के लोग को गल्ता न रखा हो बलिदान की परंपरा न बनाए माभारती पेडियों से मक्त होने के लिए उठ खड़ी हुई थी जंजिरों को जग्जोर रही थी और देश की नारी शक्ती देश की वाजशक्ते देश के किसान देश के गाउं के लोग मजदूर कोई हिंदुस्तानी ऐसा नहीं था जो आजादी के सपने को लेकर के जीता कि आजादी को पाने के लिए मर मिटने के लिए तैयार होने वालों की एक बड़ी फोस्त तैयार हो गई थीुसी इसलों में जवानी खपाने वाले अनेक महपुरूश्च्ट है हमारे देश की आजादी कि गुलामी की बेडियों को तोड़नें के लिए लगोत है मेरे प्या इतना को वो व्यापक रूप त्याग और तपस्या का वो व्यापक रूप जन जन के अंदर एक नए विश्वाज जगाने वाला वत्पल आखिर कर 1947 में देश आजाद हुआ हजार साल की गुलामी में संजोय हुए सपने देश वाच ये पूरे करते हुए देखे साथियों मैं हजार साल पहले की बात इसलिए कह रहा हूँ मैं देख रहा हूँ फिर एक बार देश के सामने एक मोका आया है इस ऐसे कालखन में हम जी रहे हैं ऐसे कालखन में हमने प्रवेश किया है और यह हमारा सवभाग्य है कि भारत के ऐसे अम्रित काल में यह अम्रित काल का पहला वर्ष है या तो हम जवानी में जी रहे हैं या हम माभारती की गोद में जन्म ले चुके हैं और यह कालखन मेरे शब्द लिख करके रखे मेरे प्यारे प्यरिवार जनों इस कालखन में जो हम करेंगे जो कदम उठाएंगे जितना त्याग करेंगे तपस्या करेंगे सर्वजिन हिताए सर्वजिन सुखाए एक के बाद एक फैसले लेंगे आने वाले एक हजार साल का देश का स्वननिम इतिहास उससे अंकुरित होने वाला है 2047 में जब देश आजादी के सो साल मनाएगा उस समाएं दुनिया में भारत का तिरंगा जंडा विक्सित भारत का तिरंगा जंडा होना चाहिए रत्ती भर भी हमें रुकना नहीं है पीशे नियाटना है और इसके लिए सुचीता पारदर्शिता और निस्पक्षता ये पहली आप मजबूती की ज़रूरत है हमें उस मजबूती को जितना ज्यादा खात पानी दे सकते हैं संस्ताओं के माद्जम दे दे सकते हैं नागरी के नाते दे सकते हैं परिवार के नाते दे सकते हैं ये हमारा सामुहिक दाईत्व होना चाहिए और इसलिए पिछले 75 साल का इतिहाद देखी है भारत के सामर्थ में कोई कमी नहीं थी अरे जो देश कभी सोना की चिडिया कहा जाता था वो देश क्यों न फिर से उस सामर्थ को लेकर के खड़ा हो सकता है मेरा अतूट विश्वास है साथियो मेरे पियप परिवार जनो मेरा अखन अतूट एक निश्ट विश्वास है कि 2047 में जब देश आजादी के सो साल मनाएगा मेरा देश विक्सिद भारत बन के रहेगा और ये मैं मेरे देश की सामर्थ के अधार पर कह रहा हूँ मेरे उपलब्द समसादनों के अधार पर कह रहा हूँ ऐसे घर कर गई है हमारी समाज ववस्ता का ऐसा हिस्सा बन गई है कि कभी कभी तो हम आँख भी बंद कर देते हैं अब आँख बंद करने का सबय नहीं है अगर सपनों को सिद्ध करना है संकल्प को पार करना है तो हमें ये आँख में छोली बंद करके आँख में आँख मिलां करके तीन बुराईयों से लड़ना बहुत समय की मांग है हमारे देश की सारी समच्चाओं की जड़ में प्रस्टाचार ने दिमक की तरह देश की सारी व्यवस्ताओं को देश के समर्थ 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 को पूरी तरह नोच लिए प्रस्टाचार से मुक्ति प्रस्टाचार के खिलाब जंग हर की काई में हर ख्षेत्र बै और मैं दे स्वासियों मेरे प्रिये परिवार जनों यह मोदी के जीवन का कमिटमेंट है यह मेरे अब्यक्तित्र का एक कमिटमेंट है कि मैं प्रस्चाचार के खिलाब लड़ाई लड़ता रखूंगा दूसरा हमारे देश को नोच लिया है परिवारबाद ने इस परिवारबाद ने देश को जिस प्रकारजे जकड के रखा है उसने देश के लोगों के हक छिना है और तीसरी बुराई तुष्ट्री करन की है ये तुष्ट्री करने भी देश के मुल्फुचिंतन को देश के सर्वसमास बैशर हमारे राष्ट्रे चरित्र को दाग लगा दिये हैं तैस नैस कर दिया है इन लोगों ने और इसलिए मेरे प्यारे देश्वासियों इसलिए मेरे प्यारे परिवार जनों हमें इन तीन बुराईयों के खिलाब पूरे सामर्थ के साथ लड़ना है प्रस्त्राचार परिवारबाद तुस्त्री करण ये चुनोतियां हमारे ये ऐसी चीजे पनपी है जो हमारे देश के लोगों का जो आकांशा है उसका दमन करती है हमारे देश के कुछ लोगों के पाद जो छोटा पोटा सामर्थ है उसका शोशन करती है ये ऐसी चीजे है जो हमारे लोगों के आशा आकांशाओं को सवाल या निसान में गार देती है हमारे गलीब हो, हमारे दलीत हो, हमारे पिछड़े हो, हमारे पसमांदा हो, हमारे आदिवासी भाई बहन हो, हमारी माताए बहने हो हमने सबने उनके हकों के लिए इन तीन बुराईयों से मुक्ति पानी है हमें प्रस्टाचार के खिलाब एक नफरत का वाहूल बनाना है जैसे गंदगी हमें नफरत परदा करते हैं मन में गंदगी पसंद नहीं है ये सारवजनिक जीवन की इससे बड़ी कोई गंदगी नहीं हो सकती और इसने हमारे स्वचता अभियान को एक नया मोड ये भी देना है कि हमें प्रस्टाचार से मुक्ति पानी है सरकार टेक्नोलोजी से प्रस्टाचार की मुक्ति के लिए बहुत प्रयास कर रही है आपको जानकर कहरानी होगी इस देश में पिछले नौ साल में मैंने आकरा सुने को दो लोग ये खरकμε किसा करता है जैसे दस करोड लोग करीब करीब जो जलत फायदा उठाते तो वह मैंने रोड दिया तो आप अपने से कोई कहेगा आपने लोगों से नल्याय करदिया यह जाय लोग लोग यह 10 करोड वह लोग थे जिनका जन्म ही नहीं हुआ था और उनके नाम पर उनके वीड़ो हो जाते थे वो वृद्ध हो जाते थे वो दिव्यांग हो जाते थे फाइदे लिए जाते थे दस करोड़े से बेनामी जो चीजे चलती थी उसको रोकने का पवित्र काम प्रस्टाचारियों की संपत्ति जो हमने जब्त किये नहीं वो पहले की तुल्ला में बीस गुना जादा की है मेरे प्यारे परिवार जनों यह आपकी कमाई का पैसा लोग लेकर के भागे थे बीस गुना जादा संपत्ति को जब्त करनेगा और इसले लोगों की मेरे प्रतिन नाराज़ी होना बहुत स्वाबावी करें लेकिन मुझे प्रस्टाचार के खिलाप की लड़ाई को आगे बढ़ाना है हमारे सरकारी ब्वथ्था ने पेहले के मेरा के सामने तो कुछ हो जाता था लेकिन बाद की ववस्ता को लेकर करें हम आगे बढ़ रहे हैं क्योंकि हम इमांदारी से बरस्टा चार के खिलाब रड़ रहे हैं आज परिवारवात और तुष्टिकरन इसने देश का बहुत बड़ा दुर्भागी किया है अब लोगतंत्र में ये कैसे हो सकता है कि पॉलिटिकल पार्टी और मैं विशेद बल दे रहा हूं पॉलिटिकल पार्टी आज मेरे देश के लोगतंत्र में ऐसी विकृति आई है जो कभी भारत के लोगतंत्र को मजबूत परिवारबादी पार्टी और उनका तो मंत्र क्या है पार्टी ऑप्स फैमिली बाइद फैमिली एंड फॉर्ड फैमिली इनका तो जीवन मंत्र यह है कि उनकी पॉलिटिकल पार्टी उनका राजनितिक दल परिवार का परिवार के द्वारा और परिवार के लिए परिवारबाद और भाई भतिजावाद प्रतिभाओं के दुश्मन होते हैं योग्यता को नकारत हैं सामर्थ को स्फिकार नहीं करते हैं और इसलिए परिवारबाद इस देश के लोगतंत्र की मजबूति के लिए उसकी मुक्ति जरूरी है सर्वजन हिताए सर्वजन सुखाए हर किसी को हक मिले इसलिए और सामाजिक न्याई के लिए भी यह बहुत अज़र उसी प्रकारते तुश्टी करन तुश्टी करन ने सामाजिक न्याई का सबसे बड़ा नुक्षान किया अगर सामाजिक न्याय को तबाग किसे ने किया है तो ये तुष्टी करण की सोच, तुष्टी करण की राजनिती, तुष्टी करण का सरकारी योजनाओं का तरीका इसने सामाजिक न्याय को मोत के घाट उतार दिया है और इसलिए हमें तुष्टी करान प्रस्टाचार ये विकास का सबसे बड़ा दुश्मन है अगर देश विकास चाहता है देश 2047 विक्सित भारत का सपना का साकार करना चाहता है तो हमारे लिए आवश्चक है कि हम किसी भी हालत में देश में प्रस्टाचार को सहन नहीं करें हमारे लिए जब नारी सम्मान की बात करते हैं मुझे अभी एक देश में दोरा कर रहा है तो वहाँ एक बहुत ही सीनियर मिनिस्टर है उसने मुझे एक सवाल पूछा उसने कहा आपके हाँ बेटियां साइंस और एंजिनिरिंग के विश्वें की पढ़ाई करती है क्या उस आज मेरे डेश में लड़कों से ज़्यादा बेटियां आज स्टेम स्टेम यहने साइंस टेकनोलोजी इंजिनिरिंग और मैथ अधिक्तम भाग मेरी बेटियां ले रही है तो उनके लिए अचरत था यह सामर्थ आज हमारे देश का देख रहा है मेरे प्यारे परिवार जन और विमेंस सिल्वल्गूप के साथ आप गाउं में जाएंगे तो आपको बैंक वाली दीदी मिलेगी आपको अंगनवाडी वाली दीदी मिलेगी आपको दवाई देने वाली दीदी मिलेगी और अब मेरा सपना है दो करोर लगपती दीदी बनाने का गाउं में दो करोर ल हमारे गाउं के महलाओं का भी सामर्त देखता हूं मैं और इसलिए हमें नई योजरा सोच रहे हैं कि हमारे अग्रिकल्चर सेक्टर में टेक्नलोजी आए एग्री टेक को बल मिले इसलिए विमेन सेल्फ भेव ग्रूप की बहरों को हम ट्रेनिंग देंगे ड्रोन चलाने की ड और हजारों ऐसे विमेन सेल्फ भेव ग्रूप को बारत सरकार ड्रोन देंगी ट्रेंइंगे और हमारे एग्रिकल्चर के काम मैं ड्रोन की सेवाय उपलब्द हो इसके लिए हम सुरुवात करेंगे प्रारम हम 15,000 विमेन सेल्फ भेव ग्रूप के द्वारा ये ड्रोन की उसका उंध्धानद भी हमारे रहा हूं आप लिखके रखे उसके उत्धातन भी आप सबने मेरे नसिब में छोड़े हुए है हमारी कारिश हंस्क्री जी बड़ा सोचना दूर का सोचना सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय सोचना यह हमारी कारिश है ली रही है और सोच से भी ज्यादा संकल्प से भी ज्यादा हाँचिल कैसे करना इस उर्जा के साथ हम काम करते हैं हमने आज़ादी के काल अमरिश सर्वजन में 75,000 अमरिश सरोवर बनाने का संकल्प किया था उस समय हमने हर जिले में 75 अमरिश सरोवर की कंपना की ती लेकिन आज गरीब करीब 75,000 अमरिश सरोवर का का काम निर्मान हो रहा है यह अपने आप में बहुत बिड़ा काम हो रहा है जन्रशक्ति और जल्रशक्ति की ताकत हारत के परियावरण के रक्षा में भी काम आने वादी है अठारा अजार गाउं तक बिजली पहुँचाना जन तंक बेन खाते खोलना बेट्कियों के लिए साउचाले बनाना सारे टार्गेट समय के पहले पूरी शक्ति से पूरे कड़गा और जब बारत ठान लेता है तो उसे पूरा करके जाता है यह हमारा ट्रेक रकॉर्ड कहता ह है दो सो करोर वैक्सिनेशन का काम दुनियां हमें जब पुझते हैं दो सो करोर सुनती है उनकी आखे फट जाती इतना बला काम कि मेरे देश के आंगनवाडी वरकर हमारी आसा वरकर हमारी हेल्थ वरकर उन्होंने करके दिए यह मेरे देश का सामर्त है फाउजी को रोल आउट किया दुनिया में सबसे तेज गती से फाउजी रोल आउट करने वाला मेरा देश है साथ सोजेदिक जिलों तक हम पहुंच चुके हैं और अब सिख जी की भी तैयरी कर रहे हैं हमने टास्पोर्ट बना दिया है सब्सक्राइब कर दिया हमने समय से पांच साल पहले पूरा कर दिया हमने समय के पहले 500 बिलियन डॉलर से ज्यादा कर दिया हमने तैय कि हमारे देश में 25 साल से चर्चा हो रही थी कि देश में नई संसत बने पांच में का कोई सत्र ऐसा नहीं था नई संसत यह यह मोदी है ये निया भारत है ये आत्म विश्वास से भरा हुआ भारत है ये संकल्पों को चरितार करने के लिए जी जान से जुटा हुआ भारत है अर इसलिए ये भारत न रुकता है ये भारत न ठकता है ये भारत न हापता है और नहीं ये भारत हारता है प्रगेति के हर चीज में लेकिन जब 2047 हमें एक विखसिद भारत का सपना लेकर के चल रहे हैं तब और वो सपना नहीं 140 करोर देश वाज़ियों का संकल्प है और उस संकल्पों सित्य करने के लिए परिश्रम की पराकाष्ठा भी है और उसकी सबसे बड़ी तांकत होती है वो राष्ट्रिय चरित्र होता है दुनिया में जिन जिन देशों ने प्रगति की है दुनिया में जो जो देश संकटों सो वो पार करके निकले है उस हर के उसमे हर चीज के साथ साथ एक महत्वपूर कैटलिक एजन रहा है वो राष्ट्रिय चरित्र रहा है और हमें राष्ट्रिय चरित्र के लिए और बल देते हुए मैं आगे बढ़ना होगा हमारा देश हमारा राष्ट्र चरित्र ओजस्वी हो तेजस्वी हो पुर्शार्दी हो पराकरभी हो प्रकर हो ये हम सबका सामुहित दाइत्व है और आने वाले पचीज साल हम एक ही मंत्र को लेकर चले यहमारे राष्ट्रिय चरित्र के सिर्मोर होना चाहिए एकता का संदेश भारत की एकता को जीना भारत की एकता को आचाए नैसी मेरी भाषा होगी नैसा मेरा कोई कदम होगा हर पल देश को जोडने का प्रयास मेरी तरब से भी होता रहेगा भारत की एकता हमें सामर्थ देती है उत्तर हो दचिन हो पुरव हो पस्तिम हो गाव हो शहर हो पुरूस हो नारी हो हम समने एकता के भाव के साथ और विवित्ता भरे देश में एकता का सामर्थ होता है और दूसरी महत्म की बात मैं देख रहा हूं अगर 2047 में हमें हमारे देश को विख्षिद भारत के रुप में देखना है तो हमें स्रेश्ट भारत के मंत्र को जीना होगा हमें चरितार करना होगा अब हमारे प्रोड़क्षन में मैंने 2014 में कहा था जीरो डिफेक्ट जीरो इफेक्ट तुनिया के किसी भी टेबल पर मेक इंडिया चीज हो तो दुनिया को विश्वाथ होना चाहिए इससे बहतर दुनिया में कुछ नहीं हो सकता है यह अल्टिमेट होगा हमारी हर होगी तो स्रेष्ट होगी हमारी निर्णे प्रक्रिया होगी तो स्रेष्ट होगी यह स्रेष्ट का भाव लेकर के हमें चलना होगा